मुग्धा माँ बनने वाली थी। जब उसने यह खबर अपने पति कबीर को सुनाई तो वह भी बहुत खुश हो गया। मुग्धा और कबीर शहर में अकेले ही रहते थे। ऐसे समय पर जब मुग्धा की सास ने उसके पास आकर उसकी देखभाल करने की बात कही तो उसने अपनी सास को मुँह पर ही जवाब दे दिया कि मुझे आपसे अपनी देखभाल नहीं करवानी। आपको तो खाना वगैरह बनाना भी ठीक से नहीं आता है और आप शहरी जीवन के बारे में कुछ जानती ही नहीं हैं तो यहाँ आकर उल्टा मेरी परेशानी ही बढ़ाएँगी। इस पर उसकी सास का मन बहुत छोटा हो गया था। कबीर को यह बात बहुत बुरी लगी और उसने मुग्धा को फटकार भी लगाई, लेकिन मुग्धा तो अपने ही अकड़ में उड़ी जा रही थी। उसने अपनी माँ को डिलीवरी के लिए आने के लिए कहा था, लेकिन ऐन वक्त पर उसकी माँ की तबीयत खराब हो गई तो वह आ नहीं पाई। अब ऐसे में वह अपनी सास को बुलाने लगी, लेकिन उसकी सास ने आने से इनकार कर दिया। उसके पास और कोई ऑप्शन नहीं बचा तो उसने अपने पति से कहा कि आप देवर जी से बात करिए, वह देवरानी जी को भेज देंगे या फिर ननद जी को बुला लीजिए। तब कबीर कहने लगा कि उन दोनों का अपमान करके तुमने उन्हें घर से निकाला था तो अब तुम ही उन्हें फ़ोन कर लो। यह बात सुनते ही मुग्धा अतीत की यादों में डूब गई। आज से पाँच साल पहले एक दिन मुग्धा की सहेलियाँ घर पर आई हुई थी। तभी उसके देवर और ननद ने मुख्य द्वार से घर में प्रवेश किया। उन दोनों को देखते ही मुग्धा ने बातचीत का रुख बदलते हुए कहा, जानती हो तुम सब, मेरे देवर और ननद जब देखो तब मुँह उठाकर यहाँ पर चले आते हैं। उन लोगों को बाप के घर में ठीक से खाना नहीं मिलता, इसीलिए पेट भरने मेरे घर चले आते हैं। बड़ी भाभी जानबूझकर उन्हें सुनाते हुए बोली तो देवर बोल पड़ा, भाभी, मैं यहाँ खाना खाने नहीं आया था, बल्कि आपने गाँव से अम्मा से कहकर जो अचार मंगवाया था, वही आपको देने के लिए आया था। छुटकी को भी आपका घर देखना था, इसलिए अभी मेरे साथ चली आई। हम खाना नहीं खाएँगे, आप अपने घर का rashan अपने लिए रखिए। हमारे मम्मी पापा दिल के धनी हैं, तभी तो वह आपको कुछ भी देने में रुपए पैसे नहीं गिनते हैं। यह लीजिए बीस किलो आम का अचार। यह आम और अचार बनाने का सामान मुफ़्त में नहीं आया और ना ही हमारी माँ ऐसे किसी के लिए फ्री की मेहनत करती है, लेकिन वह आपको अपना मानती है ना, इसलिए उन्होंने इतनी मेहनत से अचार बनाकर भेजा है। इतना कहकर वह वहाँ से लौटने लगा। मुग्धा की सभी सहेलियाँ खामोश होकर सब देख रही थी। तभी उसकी एक सहेली बोल पड़ी, मुग्धा, कैसी है तू? तेरे सास ससुर तुझे कितना प्यार करते हैं। तेरी सास ने तेरे लिए अचार भिजवाया है और तू अपने देवर और ननद का अपमान कर रही थी। मुग्धा का सिर शर्मिंदगी से झुक गया था। उसने तो सोचा था कि वह देवर और ननद का मज़ाक उड़ाएगी तो वो लोग बार बार यहाँ पर आना छोड़ देंगे, लेकिन आज तो वह लोग उसका ही सामान लेकर आए थे और उसकी सहेलियों के सामने उसे ही मुँह की खानी पड़ गई थी। उसने अपने देवर और ननद को रोकने की कोशिश की, लेकिन वह लोग वहाँ पर नहीं रुके। आज जब मुग्धा को सच में उनकी ज़रूरत थी और उसने अपने देवर को और ननद को मदद के लिए पूछा तो उन लोगों ने तो साफ़ मना कर दिया। आखिरकार थक हार कर मुग्धा को अपनी देखभाल के लिए एक नौकरानी को रखना पड़ा, लेकिन उसे अभी भी यही लग रहा था कि अगर कोई अपना उसकी देखभाल करता तो ज़्यादा अच्छा रहता। लेकिन उसने अपनों से रिश्ते तो खुद ही खराब किए थे तो अब भला कोई उसकी मदद करने क्यों आता?
और वैसे भी अब कोई किसी को इतना अपमानित करे तो फिर किसी के मन में उसके लिए मदद की भावना थोड़ी ना आएगी। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, मुग्धा के देवर और ननद ने उसके पास आने से इनकार करके सही किया था या नहीं? आप अपने विचार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरी लिखी हुई और नई कहानियों के लिए Life Tells चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।